नमस्कार आप देख रहे हैं नीजवल इंडिया आपके साथ मैं हूँ काजोन नरायन शिरवात करेंगे ख़वरों की जहांसी में पिछले कहीं दिनों से उमस्भरी गर्मी चेल रहे जहांसी वासियों को आज की बरसाथ ने रहत पहुंचाने का काम किया है यह तो सुभा से ही मौस्म का मेचास बतला हुआ था लेकिन शाम होते होते ही यह बारिश में तब्दिल हो गया तेजवाओं के साथ जम कर पानी गिरा जिसे मौस्म में एकदम बतला आवा गया तापमान काफी नीचे गिर गया वही लोगों ने उमस भरी गर्मी से इस बारिश के विज़े से राहत के सांस ले है परपञ़ पहुची है जाउश पर्वान में जुटी होई है वही सुषना पर S.P. अपढना गुप्ता और A.S.P. सत्याम भी पुलिसपल के साथ मौक्ए पर पहुचे S.P.A. पर्णाव गुपता ने बताए कि खून सिलत पत युवक कश्रम मकान के अंदर पड़ा मिला जिसकी सुचना मिली थी इसके आधार पर साक्षे जटाने के लिए लगातार पुलिस जाच कर रही है जो भी तथ्य सामने आएंगे उसके आधार पर आगी की कारवाई की ज जो है वे अपने खेत में बने एक मकान में मृत वस्ता में पाई गए हैं और सुचना प्राप्त होते ही पिलिस फोर्स मौके पर पहुंच गया सारे सीनियर ऑफिसर्स भी यहां पर पहुंचे हैं फिल्ड यूनिट को बिलाया गया है और साक्षे संग्रन की कारवाई की जा फीशन आग लग गई जो से देख दुकानदारों ने अपने दुकान खाली की आग का कारण मालूम अभी तक नहीं पड़ पाया है लेकिन गार्डन मालिक के अनुसार लाखो रुपे का नुकसान जरूर हुआ है पुलिस और फार्बिकेट की गारियां मौके पर पहुंची लेकिन अगर किसी वज़े से कुछ पक्षम संगर्श हो जाए तो क्या कहें ऐसा ही कुछ हुआ मुझफण अगर के गाओ बागोवाली में जहां जुमे की नमाज पढ़ने को लेकर दो पक्षम में संगर्श हो गया पुलिस मौके पर पहुंची हालातों पर काबू पाया मौके पर पहुंच कर हालात पर काबू पा लिया लेकिन तब तक दरजुर लोग लहन हो चुके थे बाद गाओ में इस तरह की शर्मिंद्गी ना खाबिले बरदाश है लोगों का कहना है कि वो नमाज पढ़ने मज़द कए थे उनके साथ ऐसा होगा उन्हें मालूम नहीं हमारे गाह का गराम परदान सयद रोसन जोगे दबंगई गिरी से अपना काम बनवाने के लिए लोगों पर कभी लाठी चलवाना कभी डंडे चलवाना कभी पत्थराओ पराना गरों में लोगों के बढ़कर मारना जैसे के आज वीडियो वेरल हुई एक लोगों को गई गिरी दिखाते रहते हैं जो आपके साथ का हुआ वीडियो वाया हमारे साथ हमांज दूइगा दिन था वही बस्ते जिले के रहिया था ना के नियश्चे थाइस पर उस समय हड़ कम मच गया है जो बाइक्सवा-थीं तीन बदमाशो ने कार में सवार उको पर फारिंग कर ती कार सवार यूको ने फारिंग का लाइप वीडेयो भी बनाया वीडेयो में साफ्ता Betweenे कार वीडेयो बनाया है किस सवसा हो सकता है कि यहार हर की विवाद को लेकर करते को Perm क कि यृट्टी होई है जिसमें पुर्थम पच्छ सनी सोनकर एक तरफ से एक तहरीर दे गई जिसमें मनीश स्थिवारी और उनके एक अन्य साथी की बिद्वाई अधर्श की गई दूसरे पच्छ के मनीश स्थिवारी का ये कथन है कि जब वो गाउं से बाहर तहसीत तरफ जा रहते वहीं सीता पुर में नीजवल इंडिया के ख़बर का बड़ा असर हुआ है स्थिवाग ने अस्पताल में छापा मारा आपको उता दे कि बहु जचिज जन सिवा अस्पताल में मरीज की मौत के ख़बर दिखाते ही स्थिवाग ने अस्पताल पर छाप इमारी की कि कहीं न कहीं कोई तुराजमितिक दवाब या फिर कहीं गुलाबी नोटों के लालश में अनुफानल में जाज की गई है जाज के नाम पर खाना पूर्टिक की जा रही है अब देखना यह होगा कि कारवाई किस तरह की होती है कि में एक महला के मिठ्शू के संभणने है कि कैसूचना पराब तुई ती इसकी जाज के संभणने है नंसरवा हस्टिटल में हमाए है बाकी इनके CCTV और इनके रिकार्ट से जाज चल लए है कि महला किस तरफ परस्टिपी में आई थी वह बाकी पिरकिरिया हम जाज के बाद आपको बिस्तर जान का रही है अब हमारे पास पूटिज नहीं आए जैसे पूटिज हमारे पाफ लग होंगे वह इजहासी के आस्रा सोसाइटी ने गरीब आदिवासी बच्चों को खानी की समग भी बाटी बच्चों ने बहुत आनंद लिया डांस संगीतों का साथ आस्रा एंजियों की तरफ से मनाया आपको तादी की वलंचियर साक्षय अगरवाल का जरन दिन सोख के उपर आदिवासी बच्चों के साथ बहुती साथगी से मनाया गया बच्चों को फल समों से बिठाईयां बाटी गई हैं जिसे पाकर बच्चों बहुत खुश देखें इसी तरह सभी को अपना जरन दिव वाली युवक को कुछ शूप को ने पकड़ लिया और मर्डी समीती चौक लिया है और इंफानन मिघाल युवक को पुलिस ने जिलास पतार में घर्ति कराया जोहां पर उसका इलाज चल रहा है मामला शेहर कोतवाली अंतरगत मर्डी समीती चौकी के पास का बताय जा रहा मुई राइबरेली में आवद अतिकर्बन के खलाफ बाबा का बिल्डूसर कर जा है मामला मिल एरिया थानश्यत्र के अंतरगत दीवाननपुर कस्वे का है जहां राइबरेली से अध्यों को जोनने वाली जगदीश्पूर नेशनल हाइवे के चौड़ी करन का काम चल रहा है आई-वे के दोनों के नारुप पर लोगों ने आवärई कबजा करने के बाद निर्मार्ट कर लिया था जिसको लेकर एनेचरैई और जला परशासन के अधिकारों ने कई बार आवद अतिकर्मन कारियों को नोटिस भी दिया लेकिन आवाद कबजा नहीं अटाए गया लि जिसको लेकर लोगों ने रहने के लिए आवास और मुआफ़ा दिलाए जाने के मांग करते हुए प्रदर्शन भी किया। ललिफपूर के देलवारा जवाह नवादे विद्याले में देर शाम वॉलीवाल के दिसमेच शात्रों के बीच किसी बाद को लेकर विबाद हो गया। स्पोर्ट ग्राउंड में स्पोर्ट टीचर के देखनेक में बच्चे गेम की प्रैक्टिस करते हैं इस गटना को लेकर यहां सबसे बड़ा सवाल यह उठ रहा है कि जब छात्रों विवाद हो रहा था तो उस वक्त स्पोर्ट टीचर ने विवाद को सुझाया क्यों नहीं स्पोर्ट ग्राउंड में मिलकर एक ऐसे गिरू का परदा फाश के आज गुरकपुर से बैठ कर विदेश में ठगी का काम करते थे अभी तक इन लोगों ने विदेश में रहने वाले कई लोगों से लगभग 3 करोड रुपे से उपर की ठगी को अंजाम दिया था तीन स्टेप के माधियम से लोगों को अपने जहां से में लेकर ठगी की घटना को अंजाम दिया करते थे कैंठाना शेतर के भीयाता में इन लोगों ने विगत कई महीने पहले फर्जी कॉल सेंटर खोल कर कुछियूकों को कॉल सेंटर में काम करने के लिए नौकरी पर भी रखा था उन्हें महीने के हिसाब से तरुखा भी दिया करते थे इस गरों के चार अभी भी फरार हैं जिनके बारें पुलिस पता कर रही है पहले स्टेज में फोन करके लोगों से बात करते थे कि आपके मुबाइल का नेट स्टो है आप सेटिंग के ऑप्शन पर जाएए जब पेडित उसे ऑप्शन पर जाता था तो उसे रेड किलर से लिखा स्लो दिखा दूसर स्टेप में आपको बताते थे कि आपको मुबाइल हैक भी किया जा चुका है आपने तीन ट्रांजिक्शन ऐसे किये हैं जो आपके मुबाइल पर शो नहीं कर रहा है लेकिन हम लोगों के पास ये शो कर रहा है तो हम उन्हें रंगे हातों ही रफ्तार कर लें आखिर उनके फर्जी अकाउंट में ट्रांसर कर देता था बाद में हवाला के जरीये रखम गोरखपुर पहुंशती थी फिर ये लोग उसे आपस में बाट लेते थे कर देखें गोरखपुर पुलिस और साइबर थाना गोरखपुर के नित्रित में एक फेक कॉल सेंटर का यहां पर भांडा फुडाज हुआ है यह पिछले आट-दस महीनों में बेतिहाता चेत्र में किराए की एक बिल्डिंग में एक जुब्लियेट नाम की कंपनी जो की को प्रसारित करके यहाँपर चल रही थी कानऔर में रावतपूर गुजई एंटिया क्रॉसिंग पर किये गये लगवन में वेपारी होने से उनक्रण की तरीके से बंद हो चुका है अगर किसी नहीं को हम लोगों से खरीदारी करनी है तो कम से कम देड़ किलोबेटर कर राउंड लेकर आना पड़ता है जिसकार लोग खरीदारी करने नहीं आ रहे हैं इस वज़र से हम वेपारियों को बहुत नुक्सान हो रहा है कानपी प्रशासन मामले में कोई सुधार करें जिससे वेपार से होते हुए अगर किसी को आना है उधर तो उधर तना घूम करके लगबक डेल फिल्मडर घूम के आना पड़ता है और जैसे क्रॉसिंग से पार करिए तो देखे दाहिने हाथ पे भी एक रास्ता बना दिया है उससे भी दर सो लोग आ नहीं सकते हैं दोनों तरब से रास् गरफतार किया है क्लिटेरा अंधेर का पाइदा उठाकर फरार हुआ पुलिस कमिशनर खानपूर द्वारा प्रादियों की धर पकड़ के लिए विशेश अभियान चलाया जा रहा है जिस पर सचेड़ी पुलिस को बड़ी सफलता हाथ लगी थाना सचेड़ी पुलिस ने म बीती रात में पस्षीन जोन की स्वाट टीम और थाना सचेड़ी के द्वारा सहिक तुरूप से कारवाई करते हुए चार लोगों को एप्रिहेंड किया गया जिनके कबजे से 25 मोबाईल फोन, दो सीमपी, कार्टूस अन्या अपतिजनक सामगरी बरामत हुई जब इन चारो वेक्तियों से उस्टाश की गई तो मालूम हुआ कि ये लोग भूम भूम कर अलालग शेहरों में चोरी करके या लोगों से छिनेती करके मुबाईल फोन चीनते हैं हिंदू नेता वरुन चोद्रे के निवेदन पर वागेश्वर धाम पिटा देश पर तीरेंद शाष्टे अपने तीन दिवस्या दोरे पर नेपाल पहुँचे इस दोरान काटमांडू एरपोर्ट पर शधालू द्वाराउट का जुबदार स्वागत किया गया और लोगों ने नेपाल पहुँचने के बाद जे श्रीराम के नारी भी लगाए जिसके बाद उन्होंने काटमांडू स्तेथ पश्रिपती नात्मंदिर जाकर दैशन और पूजिन किया पढ़ी दिरेन शाष्त्री नेपाल के मशुरू द्योग हराने चौधरी ग्रूप के वरून चौधरी के बुलावे पर अपने तीन दिवसे दौरे पर पहुंच रहे हैं नेपाल पहुंचने के बाद पढ़ी दिरेन शाष्त्री ने अपनी कथा के दौरान कहा कि नेपाल के लोगों को अपनी भूमी पर गौरानमित होना चाहिए यहाँ पर जन लेने वाले को आयोध्या नहीं जाना पड़ता बलकि आयोध्या के राम को यहाना पड़ता है नेपाल की भूमी माजानकी की नगरी है नेपाल की भूमी भारत के साथ कंधे सिकंधा मिलाकर पूरे विश्व में सनातन का जंडा पहरानी वाला राष्ट है के मुख्यतिती दर्जाप्राप्त राज्यमंत्री पुष्पदंत जैन महापौर, डॉक्र मंगलेश श्रिवास्ता, पुलिस अधिक्षक नगर कृष्ण बिश्णोई ने दीप प्रश्बृत कर विजयी पृतिहाग्यों को पुरुसकार वित्प्रण किये, सम्मानित किया। राज्किय बौद संग्हाले और क्लिकर्स के संयुक्त तात्वाधान में बदलते गुरकपुर से सम्मनित फोटोग्राफ्स पर आदाहरी दो दिवसे ट्रांसफॉर्मिंग गुरकपुर विशे पर कैमरा फोटोपुतियों गिताव प्रदर्शनिका अधिन किया गया था। प्रदर्शनिका अधिन ब्रस्पतिवार को सदर्सांसद रवेकिशन शुकला द्वारा किया था। वही समापन सम्मारों के मुख्यतिती दर्जपाप्त राजमती पुष्पदंत जैन ने कहा कि गुरकपुर के बदलते परिदिश्य को फोटो के जर्ये दिखाने का जो आय प्रदर्शनिका अबलोकन भी किया था। जो तस्वीर हैं जो हम सालों साल करते हैं उसको एक मंच देकर लोगों के बीच मिले जाए लोगों को जाकरूप भी करें। सफल खुलासार किया गया है। पिलिभीर में तेज रबतार SGS क्यामिकल से भरा ट्रैंकर पलड़ गया। सुश्रा पर स्थाने पुलिस और आपकारी भाकी टीम मौके पर पहुँचे टैंकर को क्रेन की मदल से सीधा करने की कोशिश जारी है। थाना जौहनाबाद लाके के रीचा बहरी तीरा हास्तित बिलाई खेड़ा के पास काई पुरा मावला है। ताजलगरी में तीन मंजला मकान धराशाही हो गया। असपास के मकानों के भी दिवार गिर गई। गनीमत रही कि हादसे के दुरान कोई मकान के अंदर मौजूद नहीं था मकान के लिने की वज़ा सीलन वताई जारी है। ताजलगरी में जोजोर बिल्डिम का मकल जाल है। जिमधार जोजोर भवनों से हादसे का इंतिजार कर रहे हैं। थानक उत्वाली शित्र में ये हादसा हुआ है। जन्पर पुलिस वाहनों की सगन चेकिंग चला रही है। तो निकाह के जल्द ही फरार कैदी पुलिस की गिरप्त में होगा। विकास खाण यमकेश्वर पॉड़ी गड़वार अंतरगर थाना लक्ष्मन जूला द्वारा SDRF कोग्राम गंगा भोगपुर तल्ला के पास गंगा नदी के बीच बने टापू पर एक्ष्म मिलने की सूश्वर पर पोस्ट डारवाला ने इस्पेक्टर कविंद सजवान के जरिये SDRF टीम रस्क्यू के तहत ततकाल मौके के लिए रवाना हुई। टीम में मौके पर पहुँचकर गंगा नदी में लगपाग 500 मीटर अंदर बने टापू पर फंसी हो गया तिशव तक पहुँचकर शव को किनारे लेकर आया और जिलाप पुलिस के सुपर्ट कर दिया। अने रिक्षक कविन सजवान ने बताये कि शव लगपाग 12 से 20 दुन पुराना है उम लगपाग 25 समा जा रही है। थाना नक्ष्मन जुरा पुलिस द्वारा शव कि शिनात के लिए आवश्यक कारवाई भी की जा रही है। कमोशन निर्मान को वैद करने के लिए बकाइदा नियामवरी मौजूद है। अगर शहरी इलाकों का निर्मान है तो वो HRDA के अधीन नक्षा पास कराकर किया जाता है। प्राधिकरण से बहार निर्मान को नगरपनचायद से लिना और पूरा प्रादशान करने पर निर्मान वैद होता है। दो भी आखाने तक कि जहमत गवारा नहींए। इससे भी बड़ी बात यहीं के नगर पंचायत इदिकारियों ने इस निर्मानों पर कोई और गौर नहीं किया हाला कि आप नगर पंचायत के अधिकारी खप्ते में नोटिस देने और इदिकारियों को रिपोर्ट परस्तूत करने की बात कह रही है करेंगे तो एनसी के लिए अपलाई करेंगे इन्हों एनसी दे दियागी वर्तुमान में पिलाल किसी की दुवारा जो हो एनसी के लिए अपलाई नहीं किया आप जलादिकारी नवीन पांडे तो पूर्डागिरी तेहसील मिनेश्रन के लिए पहुँचे जहां जलादिकारी नेत्सी की दिया की जल्बराव जैसे समस्याओ के निदान पर चप्रचा की गई जलादिकारी नवनीत पांडे ने सभी भागों के अधिकारियों को ज़रूरी दिशान इर देश आरी करते वे कहा कि जल्पावर जर्पत को आधर जर्पत बनाने के लिए आविशक है कि जर्पत का कोई भी शेतर विकास से अचुता ना रहे जाए इसके लिए समस्य विभागों को स्यक्त रूप से प्रयास करने होंगे और जंता के समस्याओं को दूर करने के साथ निरंतर विकास के लिए नई रास्ते तलाश में होगे जर्पत करना और शेतर में होने वाले जर्पराव की कबीर समस्या को जूर करने के लिए सम्मंदित विभागी अदिकारियों के साथ चर्चा के गई है और अश्रक दिशान निर्देश भी जारी किये गई है और इसके साथ तलाल खबरों में इतना ही आप बने रहे हैं न्यूस वाल इंडिया के साथ